हेलो, सबसे पहले LakshyaEducation dot in website पे जाइए। यहाँ पर वेबसाइट ओपन करेंगे तो आपको ये ऊपर में ब्लू कलर का बैनर दिखेगा जिसमें लिखा हुआ है मॉडल टेस्ट पेपर्स। इस पे क्लिक करेंगे तो आपको ये पेज खुलेगा जिसमें आपको ये बारह Free Modal Test papers हैं अलग-अलग टॉपिक के। जैसे कि पहला है combined model test paper, GPO, GPA, ICA, RDIC reasoning. Model paper two ये है नॉन टेक्निकल ब्रांच के लिए, ये वाला था टेक्निकल ब्रांच के लिए। ठीक है, तो मैं ये पहले वाले मॉडल टेस्ट पेपर को ओपन कर रहा हूँ, चेक फ्री पेपर। ओके, यहाँ ये पेज खुल गया। अब यहाँ पर बटन है स्टार्ट द टेस्ट, इसको क्लिक करेंगे तो ये पॉपअप आएगा जो आपसे पूछेगा कि लॉग इन करने के लिए पूछेगा। तो या तो आप ईमेल आईडी पासवर्ड से अपना अकाउंट बना सकते हैं, या तो सीधा, या तो simple Lakshya login with Google button पे क्लिक करिए, आप लॉगिन हो जाएंगे आपके गूगल अकाउंट के थ्रू। ये लॉगिन हो गया, यहाँ पर लॉग आउट का ऑप्शन आ गया, मतलब आप लॉगिन हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पर आपको ये दिखाता हूँ कि जो मॉडल टेस्ट पेपर है इसको आप दो तरीके से अटेम्प्ट कर सकते हैं। पहला तो आप प्रॉपर सीबीटी एग्जाम के तरह टेस्ट दीजिए, या तो आप सीधा टेस्ट को स्किप करिए और सीधा आंसर देखिए। ये काम आएगा जब आपको जल्दी प्रैक्टिस करना है, जल्दी क्वेश्चन आंसर देखना है। तो मैं पहले ये स्किप टेस्ट दिखाता हूँ कि ये कैसे काम करता है। इस पर क्लिक करता हूँ, ये पूछेगा are you sure you want to skip the test. ये इसलिए क्योंकि जब आप, जब भी आप कोई भी टेस्ट पहली बार अटेम्प्ट करेंगे हमारी वेबसाइट पे, तो आपका जो भी स्कोर होगा उसके बेस पे रैंकिंग, रैंकिंग जनरेट होता है। तो मैं अभी इसको स्किप कर दे रहा हूँ, skip test and display answers. Okay, तो यहाँ पर क्वेश्चन आना चालू हो गया। देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन नंबर वन, ये जो मोड है इसमें हम लोग डायरेक्ट आंसर देख रहे हैं। तो यहाँ देखिए आपको आंसर दिखा रहा है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर रहा हूँ, नेक्स्ट आ गया, answer B, next next next, ऐसे नेक्स्ट नेक्स्ट करके आप हर क्वेश्चन के उसके आंसर देख सकते हैं। ये बहुत फास्ट है, इसमें पेज रीलोड नहीं होता है, ये मोबाइल में भी बहुत फास्ट होगा। ठीक है, अब दूसरा तरीका जो आप प्रॉपर टेस्ट देंगे सीबीटी सिस्टम की तरह, उसके लिए क्या करना होगा, आपको स्किप टेस्ट नहीं दबाना होगा। अगर आपने दबा दिया है स्किप टेस्ट बटन, तो क्या करिए, यहाँ पर राइट साइड में देखिए ये बटन रीस्टार्ट द टेस्ट, ये बटन अगर आप मोबाइल व्यू में ये पेज ओपन किए होंगे तो ये बटन नीचे होगा, तो स्क्रॉल डाउन करिएगा और ये बटन ढूंढिएगा, इसको दबाएंगे तो टेस्ट फिर से स्टार्ट हो जाएगा। देखिए अब ये वापस मैं इस पेज पे आ गया। अब मैं दबा रहा हूँ स्टार्ट द टेस्ट, ये प्रॉपर सीबीटी फॉर्मेट में टेस्ट स्टार्ट होगा, स्टार्ट द टेस्ट। अब आपको यहाँ कुछ इंस्ट्रक्शन दिख रहा है, बेसिकली आपको इनसे, इनसे मतलब है, ये मैं बताऊंगा आगे क्या है, आगे इसका मतलब क्या है। अभी मैं यहाँ स्टार्ट द टेस्ट बटन दबा रहा हूँ। ओके, ये आया आपका पहला क्वेश्चन। अब देखिए ये जो टेस्ट पेपर है ये बेसिकली चार पार्ट में डिवाइडेड है। पहला है जीपीओई, यहाँ पर देखिए राइट साइड में ये वाला जो साइड बार है ये मोबाइल व्यू में नीचे आएगा। बट सीबीटी सीबीटी मोड में आप अटेम्प्ट करेंगे तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप डेस्कटॉप या लैपटॉप लैपटॉप में करें, सो that आपको साइड में ये चीज़ दिखे। ये बहुत काम का है। आपका जो ऑनलाइन टेस्ट होगा सीबीटी वो भी इसी तरीके का होगा, बस थोड़ा सा डिफरेंस होगा, वो भी डिफरेंस मैं बताऊँगा क्या हुआ है। ओके, तो सबसे पहले मैं बोल रहा था कि यहाँ पर चार पार्ट में डिवाइडेड है ये पेपर। जीपीओई, आईसीए, आईसीए है चैप्टर क्वेश्चन नंबर 21 से, रीजनिंग एंड डीआई ये है चैप्टर नंबर क्वेश्चन नंबर 56 से, एंड कॉम्प्रिहेंशन में पाँच क्वेश्चन हैं। यहाँ पर देखिए जीपीओई 30 क्वेश्चन, आईसीए यहाँ भी कितने क्वेश्चन हैं 25 क्वेश्चन, रीजनिंग डीआई में 15 क्वेश्चन, कॉम्प्रिहेंशन में पाँच क्वेश्चन। यूजुअली ये कॉम्प्रिहेंशन और रीजनिंग डीआई कंबाइंड होगा आपके ऑनलाइन टेस्ट में। ओके, तो सबसे पहले मैं वापस पहले क्वेश्चन नंबर वन पे गया। अब या मैं यहाँ पर डायरेक्ट यह ये बटन दबा के भी उस क्वेश्चन नंबर पे जा सकता हूँ। जैसे मैं बटन नंबर थ्री पे क्लिक किया तो देखिए यहाँ क्वेश्चन नंबर थ्री पहुँच गया। क्वेश्चन नंबर फाइव क्लिक किया तो यहाँ क्वेश्चन फाइव पहुँच गया। ओके, अब मैं वापस क्वेश्चन नंबर वन पे जा रहा हूँ। अब यहाँ पर हमने हमारे पास दो ऑप्शन है। अगर आपको इसका आंसर पता है, अगर आप कंफर्म हो कि इसका आंसर सपोज बी है, इसका आंसर बी नहीं है, सपोज इसका आंसर बी है और आप श्योर हैं, तो आप टिक करके सेलेक्ट करके सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो सिस्टम मानेगा कि आपने इस क्वेश्चन का आंसर दे दिया है। मैं सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर रहा हूं। अब देखिएगा जब मैं क्लिक करूंगा तो यहां पर जो वन है, ये ग्रे जो है, ये हो जाएगा आंसर्ड में ग्रीन। देखिए मैं इसको बटन दबाया, अब देखिए ये वन जो है वो ग्रीन हो गया। इसका मतलब आप देख सकते हैं कि आपने क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व किया है और उसका आंसर भी मार्क किया है। अब सपोज ये क्वेश्चन नंबर टू, इसका आंसर आपने लेट्स से सी डिसाइड किया, लेकिन आप कंफ्यूज है कि सी एक्चुअल में है कि नहीं, आप इसको बाद में लास्ट में रिव्यू करना चाहते हैं, ठीक है, तो इसको आप मार्क करिए, mark for review and next. तो देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर टू है ये आधा ग्रीन और आधा पर्पल में आया। इसका मतलब आप लास्ट में देख सकते हैं कि कौन कौन सा क्वेश्चन आप फिर से रिव्यू करना चाहते हैं, तो वापस आप टू पे जाके इसको रिव्यू कर सकते हैं अगर ठीक है तो। तो मैं इसको वापस जैसे सी को था, अब मैं इसको सेव एंड नेक्स्ट कर दिया तो वापस ये ग्रीन हो गया। अब ये क्वेश्चन नंबर थ्री, सपोज इसका आंसर आपको नहीं पता है, इसको बाद में आप ट्राई करना चाहते हैं, तो बस इसको mark for review and next पे क्लिक करिए। बट बिकॉज आपने कोई ऑप्शन सेलेक्ट नहीं किया था इसलिए यहाँ पर इसका कलर हुआ पर्पल। पर्पल का मतलब है मार्क्ड फॉर रिव्यू, मतलब आप इस इन इसको इस क्वेश्चन को बाद में चेक करना चाहेंगे या फिर अटेम्प्ट करना चाहेंगे।
सिमिलरली ऐसी क्वेश्चन नंबर फोर लेट से इसमें बी है और इसका आंसर आप श्योर हैं तो नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। क्वेश्चन फोर हो गया green. Question five let से इसमें आप श्योर नहीं है तो लेकिन क्वेश्चन मार्क की आपने आप, आपने ऑप्शन सेलेक्ट किया और मार्क फॉर रिव्यू, तो ये हो गया पर्पल और ग्रीन मिक्स्ड। अब अगर आप इसका आंसर आपको पता ही नहीं है तो just mark for review and next. ठीक है, तो इस तरीके से आपने जो ऑप्शन सेलेक्ट किया था वो आपको यहाँ पर राइट साइड में दिखेगा। अब सपोज एक और ऑप्शन है यहाँ पर क्लियर का और ये प्रीवियस का। प्रीवियस का मतलब तो सिंपल है कि आप प्रीवियस क्वेश्चन में जाना चाहेंगे, यहाँ या तो ये बटन दबाइए या तो यहाँ से आप क्वेश्चन नंबर सेलेक्ट कर लीजिए। क्लियर का मतलब ये है कि जैसे मैं क्वेश्चन नंबर टू पे गया, यहाँ पर मैंने सेलेक्ट किया था ऑप्शन सी, मैं ऑप्शन को डिलीट करना चाहता हूँ क्योंकि जो ऑनलाइन टेस्ट होगा उसमें आपको 100 में से 30 क्वेश्चन आंसर करने होंगे, राइट। तो आप बहुत सारे क्वेश्चन को ब्लैंक छोड़ सकते हैं। तो अगर आपको ब्लैंक करना है कोई किसी के क्वेश्चन का ऑप्शन, तो आप ये क्लियर बटन दबा दीजिए। तो अब वापस में अगर टू पे जा, देखिए टू जो है रेड हो गया, रेड का मतलब है नॉट आंसर्ड, ओके, ग्रीन का मतलब है आंसर्ड, पर्पल और ग्रीन मिक्स्ड का मतलब है answer and marks for review, purple का मतलब है मार्क्स फॉर रिव्यू लेकिन आपने कुछ ऑप्शन सेलेक्ट नहीं किया है उसमें, रेड मतलब नॉट आंसर्ड, ग्रे मतलब आपने उस क्वेश्चन को विजिट नहीं किया है। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। अब जस्ट मैं सबमिट कर देता हूँ, कुछ भी आखिरी क्वेश्चन पे गया, यहाँ पर मैंने सबमिट कर दिया, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन कुछ भी मैंने सबमिट कर दिया। अब देखिए आखिरी क्वेश्चन में आप बार बार ये करेंगे तो उसी पेज में ही रहेगा। आपको जब आप श्योर हैं कि आप क्वेश्चन पेपर सबमिट करना चाहते हैं तो आपको ये बटन दबाना पड़ेगा, सबमिट एंड कैलकुलेट स्कोर। जब इसको दबाएँगे तो एक पॉपअप आएगा, पूछेगा कि आप आर you sure कि आप question number question paper submit करना चाहते हैं, यस। तो अब आपको आपका स्कोर दिखेगा। <laughs> मेरा स्कोर वन ऑफ सेवेंटी फाइव है, ओके। और राइट साइड में आपको दिखेगा कि देखिए total question seventy five, correct one, wrong three, मतलब हमने तो चार ही क्वेश्चन अटेम्प्ट, मतलब चार ही क्वेश्चन हमने सबमिट किया था, जिसमें से फर्स्ट क्वेश्चन जो हमने ऑप्शन डाला था वो गलत है, फोर्थ जो आपने डाला था ऑप्शन वो सही है। तो आपको यहाँ से दिख जाएगा कि आपने कौन सा ऑप्शन, कौन सा क्वेश्चन आपका गलत आया, कौन सा ऑप्शन सही आया। यहाँ पर पूरा लिस्ट है कि एक्चुअल आंसर क्या था क्वेश्चन नंबर टू का और आपने क्या, आपने क्या लिखा था। क्वेश्चन वन का करेक्ट आंसर डी था, हमने बी लिखा था। अब मैं चाहूँ तो यहाँ इस बटन पे क्लिक कर सकता हूँ और क्वेश्चन नंबर वन पे जा सकता हूँ। वन पे जाएँगे तो आपको यहाँ दिखेगा कि आपका जो सेलेक्टेड है, जो आपने सेलेक्ट किया था during your test you chose option B, यहाँ पर बी ऑलरेडी सेलेक्टेड है, ठीक है। अब मैं इसका सी पे क्लिक किया तो ये भी रॉन्ग है, डी पे क्लिक किया तो ये ग्रीन हो गया, मतलब ये करेक्ट आंसर था। सो सिमिलरली आप यहाँ पर सारे क्वेश्चन के ऑप्शन देख सकते हैं।
नेक्स्ट नेक्स्ट करके आप सब देख सकते हैं। तो ये हमारा CBT टेस्ट की तरह ये सिस्टम हमने बनाया हुआ है इस अब हमारी वेबसाइट पे। आ, इस ब्लू बार पे क्लिक करेंगे, ब्लू बैनर पे, तो आपको ये 12 Free Modal Test पेपर दिखेगा। आप ये अटेम्प्ट कर सकते हैं। अगर आपको Chapter wise पेपर देखना है तो कहीं भी आपको जैसे ये प्लेटिनम पैकेज सीरीज दिखेगा। जैसे मैं होम पेज पे गया, यहाँ पर आपको ये पैक, प्लेटिनम पैकेज दिख रहा है, इस पे क्लिक करिए और यहाँ पर इसका प्राइस है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़। आप यहाँ थोड़ा नीचे स्क्रॉल करिए, आपको यहाँ दिखेगा कि कितने टॉपिक्स हैं और हर टॉपिक्स पे कितने क्वेश्चंस हमने बना के रखे हैं। ये सब ऑनलाइन है, आप इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं, ऑनलाइन क्वेश्चन आंसर देख सकते हैं और सब के सब CBT फॉर्मेट में ही है। जैसे रीजनिंग में इतने चैप्टर्स हैं और इतने क्वेश्चंस हैं। फिर ये practice combined model test paper one है अलग अलग स्ट्रीम्स के लिए, model paper two, model paper three, five, ये है प्लांट स्पेसिफिक बीएसपी का, पूरे Chapter wise क्वेश्चंस बने हुए हैं। फिर सीएमओ स्टील प्लांट, इसके भी बने हुए हैं। फिर आईसीए, इसके पूरे बने हुए हैं। मतलब जो जो टॉपिक के जितने क्वेश्चंस हैं वो आप यहाँ देख सकते हैं। ये है अपना आईएसपी का, फिर ये है जीएफएम का, फिर जीपीओई का बहुत बड़ा है, इसमें सब टॉपिक्स वाइज बने हुए हैं। स्क्रॉल स्क्रॉल, फिर Durgapur steel plant, Bokaro steel plant, Rourkela steel plant.